हेलो बच्चो, लास्ट क्लास में हमने सॉल्फ किया था कोशन नमबर 1 से कोशन नमबर 6 तक, आज हम करेंगे कोशन नमबर 7 से कोशन नमबर 12 तक, तो कोशन नमबर 7 में दिया है, A merchant had Rs. 78,592 with her मतलब merchant के पास Rs. 78,592 है She placed an order for purchasing 40 radio set उसने एक order place किया 40 radio set का मतलब उसने 40 radio set उसको खरीदना है At Rs. 1,200 each Each मतलब एक, एक radio set का price है 1,200 और उसे खरीदना है 40 radio set How much money will remain with her मतलब उसके पास और कितना रुपे बाकी रहा After the purchase, मतलब खरीदने के बाद और कितना amount उसके पास बाकी रहा तो अब उसका answer करते हैं तो answer में Total money the merchant has उसके पास कितना टोटल रुपे था 78,592 और उसको कितना radio set order देना है 40 radio set इसलिए मैंने यहां लिखा Total number of radio set 40 तो इसमें दिया है एक radio set का कितना price है 1,200 तो इसलिए मैंने यहां लिखा price of one radio set एक radio set का है रुपिस 1,200 तो उसको खरीदना है 40 radio set उसको लेना है 40 radio set इसलिए price of 40 radio set 40 radio set का कैसे निकलेगा जितना एक का value होगा जितना एक का value होगा into जितना उसको खरीदना है 40 खरीदना है इसलिए into 40 हुआ तो बाकी कितना रहा उसमें कितना रुपे टोटल total कितना रुपे दिये 48,000 दिये बट उसके पास कितना amount total कितना amount है 78,000 तो next आपको question पुछा गया है उसके पास कितना रुपे और बाकी रहा remaining मतलब कितना रुपे सब खर्चा करने के बाद उसके पास कितना रुपे बाकी रहा तो remaining amount कैसे निकालेंगे उसका खर्चा जितना हुआ है और उसका total जितना हुआ है मतलब total minus 40 radio set का price तो उससे minus करने साथ है rupees 30,592 इतना रुपे 30,592 रुपे उसके पास बाकी रहा अब चलते हैं question number 8 पे question number 8 दिया है a student multiplied 7,236 by 65 एक student ने multiply किया 7,236 को 65 से instead of multiplying by 56 मतलब उसने एक student ने multiply किया 7,236 को 65 जबकि उसको multiply करना था 56 instead मतलब होता है जबकि जबकि उसको multiply करना था 56 then by how much was his answer greater than the correct answer मतलब by how much by how much मतलब कितना कितना उसका answer आया जो correct answer था उसको multiply करना था 7,236 को 56 के साथ multiply करना था 56 के साथ उसको multiply करना था but wrongly उसने कर दिया 65 के साथ तो इसने पूछा इन दोनों में कितना difference है कितना बड़ा आया उसका answer अब हम करते हैं आब हम चलते है answer की तरफ student multiplied 7,236 by 65 instead of multiplying by 56 यहां से यहां तक मैंने पुरा same लिग दिया है उसके बाद question दिया by how much कितना बड़ा आया उसका answer तो इसलिए मैंने किया the difference between the correct and incorrect answer यहां से ही मैंने लिग दिया correct और incorrect answer में कितना difference आया तो यहां पे जो दो number दिया है जो exchange हो गिया है वो वाले number को आपको minus करना पड़ेगा पहले minus करके 7,236 के साथ into करना पड़ेगा तो आपका result आजगा और आप चाहे तो ऐसे भी कर सकते हैं 7,236 को into करेंगे 65 से उसके बाद 7,236 को into करेंगे 56 से उसके बाद आपका result आता है तो मैंने इसका answer लिख दिया है जो into करकर आता है तो इसका answer यह दोनों का answer यह आता है into करने से तो उसके बाद आपको जो result आया है उन दोनों का difference जानना है तो उन दोनों को minus करना पड़ेगा 340 minus 705216 इन दोनों को minus करने से आपका result यह आएगा आप चेक कर सकते हैं यह दोनों तो यह वाला बहुत calculation इसका बड़ा हो जाएगा तो आप यह वाला भी answer follow कर सकते हैं इससे आपका calculation easy होगा और answer भी जल्दी आजेगा तो अब हम चलते हैं next question में next question है question number 9 to stitch a shirt 2 meter 15 cm cloth is needed एक shirt stitch करने के लिए 2 meter 15 cm cloth का जरुरत है needed मतलब जरुरत है out of 40 meter cloth 40 meter cloth से how many shirt can be stitched and how much cloth will remain तो 40 meter cloth से आप कितना shirt seal सकते हैं और remain कितना बाकी रहेगा आपका कपड़ा तो answer के तरफ चलते हैं answer दिया है first total आपके पास कितना कपड़ है 40 meter cloth इसलिए मैंने यहाँ पे लिखा total length of cloth 40 meter आप देखिए यहाँ पे question में question में आपको दिया है यहाँ पे meter में यहाँ पे meter और centimeter दोनों में दिया है तो आपको first convert करना पड़ेगा meter को centimeter में दोनों के लिए यह use होगा first 40 meter दिया गया है तो 40 meter को मैंने centimeter में convert कर दिया हम जानते हैं 1 meter is equal to 100 centimeter तो 40 meter में कितना centimeter होगा 40 into 100 तो वही वाला चीज मैंने यहाँ किया है तो 40 into 100 हुआ 4000 centimeter और इसमें फिर दिया है एक शट बनाने के लिए एक शट बनाने के लिए 2 meter 15 centimeter use हो रहा है तो एक शट बनाने के लिए cloth needed to stitch a shirt a shirt मतलब one shirt 2 meter 15 centimeter इसको आप centimeter में convert करेंगे 2 meter में होते है 200 centimeter और 15 centimeter already centimeter में है इसलिए मैंने centimeter centimeter में ही रखा है तो इसका होते है 215 centimeter आपको पूछा है 40 meter cloth दिया हुआ है आपको सपोज यहाँ पे दिया है 40 meter यह है 40 meter cloth 40 meter cloth में आप इतने पार्ट से सोचिए एक cloth बना रहा है एक शट बना रहा है एक शट इतना मेटर एक शट बना रहा है 2 meter 15 centimeter तो इसमें पूछा है 40 meter cloth में आप कितना शट बना पाएंगे तो इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा divide करना पड़ेगा number of shirt निकालने के लिए तो इसलिए मैंने क्या किया है number of shirt कितना shirt बनता है 40,000 मतलब total length जो दिया है cloth का divided by 215 215 एक शट बनाने के लिए लगता है इसलिए इन दोनों को मैंने divide किया है एक बड़ा सा आपके पास कपड़ा है 40 meter का और उसमें से आप 2 meter 15 centimeter का एक शट बनाता है तो 18 centimeter का आप इस कपड़े में total shirt बना सकते हैं इसमें आपका points में आ रहा होगा something 18 point something तो फिर ये वाला जो होगा ये वाला आपको use नहीं करना है ये वाला proper आपका कितना shirt बन रहा है 18 18 तो इसलिए 18 मैंने लिखा है यहाँ centimeter नहीं लगेगा क्योंकि यह number of shirt है तो ये वाला centimeter काट दीजेगा उसके बाद पूच्छा है remaining कितना बाकी रहा कितना cloth आपका बाकी रहा remaining के लिए हमेशा minus करते हैं तो इसलिए 18 shirt आपका बना 18 shirt आपने stitch किया एक के लिए आपका use हो रहा है 215 तो 18 shirt के लिए कितना use होगा कपड़ा 18 into 215 तो आपको पता लगया इतना कपड़ा आपका 3870 कपड़ा used होए आपका used cloth तो ये वाला use होए remaining कैसे निकलेगा remaining हमेशा निकलता है total minus used cloth used cloth या जो भी given होगा उसको आपको minus करना पड़ेगा तो 4000 आपका दिया हुए है 4000 तो 4000 पे ने यहाँ पे लिखा minus किया 3870 तो आपका result आता है 1030 cm तो ये meter में convert हो सकते हैं तो मैंने इसको meter centimeter में convert कर दिया वैसे ही जब भी आपको remaining पुछा होगा आपको minus करना पड़ेगा यहाँ पे भी आपका remaining पुछा था remaining clock और यहाँ पे भी remaining money पुछा था इसलिए हमने यहाँ पे minus किया था और यहाँ पे भी हमने minus किया है अब चलते हैं question number 10 पे medicine is packed in boxes medicine को boxes में pack किया गया है तो each मतलब एक एक का weight दिया है आपको 4 kg 500 gram तो यह वाला जो दिया है 4 kg 500 gram किसका weight दिया है आपको यह वाला weight दिया है आपको box का how many such box can be loaded कितना box load होगा in a van एक van में van के अंदर कितना box आप load कर सकता है which cannot carry beyond 800 kg मतलब वो van 800 carry तक weight carry कर सकता है मतलब यहाँ पे यह आपका van है van का weight carry कर सकता है यह 800 kg एक medicine box आपने रखा 4 kg 500 gram तो इसमें पूछा है और आप कितना boxes रख सकते हैं कितना boxes यहाँ पे रख सकते हैं तो यह वाला question और यह question दोनों same ही था आपको पूछा था question number 9 और question number 10 तो how many shirt इसमें पूछा था है इसमें how many boxes पूछा है तो इसका format same होगा तो इसमें आपको जब आपने एक एक का निकाला था कितना shirt निकालने के लिए आपने इसको divide किया है था वैसे ही इसमें भी आपको पूछा है कितना boxes हम रख सकते हैं इसलिए इसमें भी divide होगा तो इससे पता चल जाएगा कितना box वो carry कर सकते है वैन में और 800 से जादा वो carry नहीं कर सकता तो यह है answer weight of each box एक box का कितना weight था यहाँ पे given है एक box का weight 4 kg 500 gram तो 4 kg 500 gram सब जो भी चीज दिया होगा question पूछा होगा आपको first convert करना पड़ेगा उसमें जो smallest unit होता है kg और gram में smallest unit होता है gram 1 kg is equal to 1000 gram तो यहाँ पे gram जो होता है smallest unit होता है इसलिए आपको sub time convert करना पड़ेगा gram में अगर kg gram दोनों में मिला कर दिया है तो इसलिए मैंने इसको gram में convert कर दिया maximum when कितना load ले सकता है 800 kg का load वो ले सकता है इसलिए मैंने लिखा है maximum weight carried by the van 800 kg यहाँ पे gram है यहाँ पे इसलिए आपको gram में convert करना पड़ेगा 800 kg में कितना gram होता है 800 into 1000 क्योंकि 1000 आया 1 kg is equal to 1000 gram इसलिए 800 kg 1 kg में 1000 gram होता है तो 800 kg में 800 into 1000 होगा इसलिए यहाँ पे आया into 1000 मैंने किया है तो weight कितना carry कर पाएगा when 80,000 gram total weight carry कर पाएगा तो इसमें पूछा था कितना box वो load कर सकता है तो number of boxes कितना load करेगा जो total दिया होगा total weight जो दिया होगा total weight divided by each box का इसलिए total weight को divide किया है मैंने 4500 के साथ तो total आता है 1700 boxes तो van carry करेगा 1700 boxes तो अब चलते हैं next question में question number 11 question number 11 में दिया है the distance between the school and the student house is one kilometer 875 meter distance between the school and the student house यहाँ पे एक school है यहाँ पे student का घर है तो school और student के घर में इन दोनों के बीच में distance होता है one kilometer 875 meter में everyday she walks both way मतलब यह one एक वे का दिया है तो बोला गया है कि everyday she walks both side तो यह सिर्फ जाने का दिया है तो दोनों side जाना आना जाना आना यह दोनों करती है जो दोनों side से आना जाना करती है तो find the total distance covered by her in six days तो इसमें पूछा है कि total distance वो 6 दिन में कितना cover कर रही है six days में वो कितना distance चल रही है तो first आपको one way का दिया है तो two way का वो चल रही है तो आपको यहाँ पे जो value दिया होगा into two करना पड़ेगा क्योंकि वो दोनों side चल रही है अब दोनों side जाने के बाद आना जाना करने के बाद वो six दिन total चलती है तो इसका जो answer निकला into आपको six करना पड़ेगा क्योंकि वो six दिन का पूछा है तो फिर इसके लिए answer है distance between यहाँ पुरा same दिया हुए distance between the school and the student house is मतलब equal to maths में इसका मतलब होता है equal to इसलिए distance between distance between the school distance between the school and the student house equal to one kilometer 875 meter इसको मैंने meter में smallest unit है meter इसलिए मैंने इसको meter में convert कर दिया है everyday she walks both ways मतलब यहाँ से आना और जाना दोनों वो करती है तो दोनों रास्ता होगा इसलिए into two both मतलब two तो इसलिए both मतलब two इसलिए into two हुए है तो total वो आना जाना का distance कितना हुआ उसका 3750 meter आना जाना का distance हुआ तो total इसमें पूछा है six दिन में six दिन में वो कितना आना जाना करती है तो total distance covered by her in six days six दिन में वो कितना distance cover करती है आना जाना का distance हो रहा है 3750 तो 3750 into six तो total आता है 22,500 meter यह meter में है तो आपको question में जब दिया था kilometer में दिया था और kilometer में इसको हम convert भी कर सकते हैं इसलिए मैंने इसको kilometer में convert कर दिया तो 22,500 meter को kilometer में जब हम लोग convert करते हैं kilometer में तो यह होता है 22 kilometer 500 meter तो अब चलते हैं नेक्स्ट कोश्चन, कोश्चन नमबर 12 निया कोण रहता अब वैसल है 4 liter and 500 milliliter of curd एक वैसल में 4 liter 500 milliliter curd रखा है दही रखा हुआ है रखा हुआ है इसमें एक वैसल है सुचिए एक वैसल में कर्ड रखा हुआ है 4 liter 500 milliliter का तो यहाँ पे बहुत सारा आपको कटोरी दिया हुआ है तो बहुत सारा आपको कटोरी यह ग्लास दिया हुआ है तो यहाँ पे ग्लास दिया हुआ है यहाँ पे एक ग्लास कैरी कर सकता है कैपसिटी है उसका 25 ml एक ग्लास में 25 ml तक कर रह सकता है तो इसमें question में पूछा है how many glasses मतलब ये curd यहाँ पे दिया है जो आप पहले इसमें डालेंगे first glass में then second glass में डालेंगे third glass में डालेंगे ऐसे ऐसे करकर आप भड़ते चले जाएंगे तो इसमें पूछा है कितने glasses में ये curd हम लोग डाल सकते हैं तो एक longer unit दिया है एक दिया है vessel टोटल दिया ये और एक glass का दिया है 25 ml तो first हमको given है quantity of curd in a vessel कितना quantity है 4 liter 500 ml तो इसको सबसे पहले हम ml में convert करेंगे smallest unit है ml तो इसलिए हम लोग इसको ml में convert करेंगे एक glass कितना carry कर सकता है capacity हमेशा जो liquid form होता है जैसे curd, water इन सब चीज में capacity यूज होता है capacity of each glass एक glass का capacity होता है 25 ml तो number of glasses आपको निकालना है कितना glasses होगा total कितना glasses रहेगा ऐसे ऐसे तो number of glasses तो कितना आप भर सकते हैं glasses तो वो आपको divide करना पड़ेगा divide करने से first इसको आपने convert कर दिया था तो longer unit जो larger unit जो होगा आपका larger number जो होगा divided by each each glass इसको divided by एक एक glass तो कितना capacity hold कर सकता है एक एक glass वो calculate हो जाएगा तो total आता है 180 glasses मतलब ऐसे 180 glasses होने के बाद ये वाला खाली हो जाएगा 180 curd सारे glasses में हम लोग भर सकते हैं तो यह आप तक हतम हो गया exercise 1.2 तो हम next 1.3 स्टार्ट करेंगे तब तक आप practice करिएगा exercise 1.1 and 1.2 और कुछ doubt होता है तो आप comment section में पूछ सकते हैं और अपने friends को share करते रहिएगा so that वो लोग भी पढ़ सकते हैं इसको okay thank you